So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कुछ आईएमपी शेयर्स की। तो वीडियो को आगे कंटिन्यू करूँ उससे पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल The Mahajan Trader को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना। साथ ही आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो जिसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। वहाँ आपको निफ्टी, बैंक निफ्टी की काफ़ी कुछ अपडेट्स मिलने वाली है, तो प्लीज़ जाकर एक बार चेकआउट जरूर करना। तो वीडियो को करते हैं कंटिन्यू। वीडियो की शुरुआत एचएएल के साथ करेंगे। हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड की बात की जाए तो स्टॉक आज पॉजिटिव रिटर्न्स के साथ ही क्लोजिंग देता हुआ नजर आया। 4745 रुपीज़ के अराउंड स्टॉक ने क्लोजिंग दी। 78 रुपीज़ के अराउंड तक स्टॉक में एक अच्छी ग्रोथ भी हमें देखने को मिल जाती है। लास्ट फाइव डेज में स्टॉक में बड़े फॉल रहे, बट स्टॉक ने बाद में एक रिकवरी भी बताई। यहाँ पर एक बड़ी न्यूज़ आ रही थी, एचएएल यहाँ पे बड़ा था क्योंकि जो इसरो के चेयरमैन हैं उन्होंने इनॉग्रेट किया यहाँ पर बूस्टिंग के लिए, जो रॉकेट मैन्युफैक्चरिंग है उसको बूस्ट करने के लिए उनकी ओर से एक बड़ा इनॉग्रेट किया गया है। एल वी एम सी के प्रोडक्शन को बढ़ाने के लिए इनकी ओर से एक बड़े लेवल पे उद्घाटन किया गया। तो ये काफ़ी हद तक पॉजिटिव चीज़ रही जो एच ए एल को आगे ले गई है। ठीक है, बी यहाँ पर बी एल में भी अगर आप देखोगे डे बाय डे स्टॉक और यहाँ पर बेहतरीन करता हुआ नजर आ रहा था। एक बड़ा मौका था यहाँ पर बाय करने के लिए। यहाँ पर अगर आप देखोगे काफ़ी बड़े फॉल रहे हैं, बट उसके बाद जो रिकवरी रही है वो बेहतरीन यहाँ पर रही है। और बी एल की अगर हम बात करें टू एटी थ्री रुपीज़ के अराउंड तक क्लोजिंग आज रही और नौ रुपये पैंतीस पैसे के अराउंड अगर आप देखते हो तो स्टॉक में बेहतरीन रिटर्न्स भी यहाँ पर देखने को मिलते हैं। और बिल्कुल यहाँ पर अगर देखें बी एल में भी अगर देखा जाए तो कई बड़े ब्रोकरेज फर्म्स हैं जिनकी ओर से पॉजिटिव रेटिंग दी जा रही है। यहाँ पर बात करें अगर मोतीलाल ओसवाल की, तो मोतीलाल ओसवाल का यही मानना है कि PSU ideally positioned to benefit from continued defence spending. तो यहाँ पर अगर देखें मोतीलाल ओसवाल का मानना है कि आने वाले टाइम में गवर्नमेंट अगर देखे इनके ऊपर काफ़ी इनका ध्यान रहने वाला है। ऑलरेडी अगर देखें तो काफ़ी बड़े प्रॉफिट में डिफेंस जो कंपनीज़ है वो चल रही है और आगे भी ऐसे ही एक्सपर्ट्स का मानना है कि बीजेपी के जीतने से यहाँ पर डिफेंस में काफ़ी बड़ा इन्हें एक पुश मिल सकता है, तो ये भी एक बड़ी चीज़ है। यहाँ पर अगर देखें India's defence export at all time high, तो इंडिया का जो डिफेंस एक्सपोर्ट है ये ऑल टाइम हाई के अराउंड चल रहा है, राजनाथ सिंह की ओर से कहा गया है। जो डिफेंस इंडस्ट्री है वो यहाँ पर 32.5% से बड़ी है एफ वाई ट्वेंटी फोर में। तो ये काफ़ी बड़ी चीज़ जो है यहाँ पर राजनाथ सिंह की ओर से कही जा रही है, जो डिफेंस मिनिस्टर है हमारे इंडिया के। India's defence export reached an all time high level of 21,083 crore.
In financial year 2023-24 with a 32.5% growth in FY24 compared to previous financial year, said Defense Minister Rajnath Singh on Monday. तो ये काफ़ी बड़ी चीज़ है, काफ़ी पॉजिटिव चीज़ है। Underlying the strong growth of private sector and defence, एक मिनट गाइस, तो यहाँ पर आप देख सकते हो and defence public sector undertaking D P D P S U यानी defence P S U over the years defence ministry Rajnath Singh की ओर से कहा गया है कि बिल इनका मानना है कि यहाँ पर अगर देखें जो एक्सपोर्ट्स, अ, जो पैसा है यहाँ पर काफ़ी बड़ा है, एक्सपोर्ट बड़ा है और इक्कीस हज़ार तिरासी करोड़ के अराउंड तक का यहाँ पर एक बड़े लेवल पे एक्सपोर्ट किया गया है, जो काफ़ी बड़ी चीज़ है। और यही अगर देखें 32.5% से ये बड़ा है, तो आगे भी अगर देखें जो डिफेंस सेक्टर है वो काफ़ी अच्छा कर सकता है। और सीधा-सीधा इम्पैक्ट अगर देखा जाए एच एल के ऊपर इसका रहेगा, क्योंकि एच एल अगर देखें डिफेंस में काफ़ी बड़ी कंपनी है और वही अगर देखा जाए गवर्नमेंट का काफ़ी हद तक फोकस एच एल के ऊपर रहता आया है, तो इसके ऊपर भी आप फोकस कर सकते हो। तो ओवरऑल काफ़ी कुछ चीज़ें जो हमने डिस्कस कर ली इन शेयर्स को लेकर इस वीडियो में। तो I hope आपको ये वीडियो हेल्पफुल और अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना और कोई भी स्टॉक में अगर आप इन्वेस्टमेंट कर रहे हो तो इनका एनालिसिस कर लेना। साथ ही टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लो जिसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। Thank.